हेलो गाइस, देखिए आपने जैसे मेरे थंबनेल पर देख ही लिया होगा कि ये मैकेनिक्स है। मैकेनिक्स के टू पार्ट्स होते हैं, स्टैटिक्स, dynamics. बीएससी के सेकंड ईयर की बुक में है। तो हम पढ़ रहे हैं dynamics. dynamics का chapter number one, that is rectilinear motion with variable acceleration. Exercise one का क्वेश्चन नंबर सेकंड है ये। मैं आपको फिर बता रही हूँ, बीएससी सेकंड ईयर की बुक है। मैं आपको क्वेश्चन पहले भी उतार, मतलब आपके सामने भी उतार सकती थी, लेकिन इसमें टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट होता और आपको वीडियो लंबी हो जाती, इस वजह से मैंने क्वेश्चन पहले ही उतार लिया है। मैं आपको इस क्वेश्चन का मतलब समझा देती हूँ, बाकी सॉल्यूशन तो मैंने आपके सामने ही करा है, वीडियो में ही करूँगी, जिससे कि आपको ईजी लगे। अ particle moves along the, तो अलॉन्ग अ straight line, तो इसका मतलब है कि एक पार्टिकल है जो एक straight line ये रही, तो इस पर एक पार्टिकल मूव कर रहा है straight line पर। Its distance from a fixed point, तो फिक्स्ड पॉइंट है मैंने ये लेट कर लिया ओ, that is origin, यहाँ तक हमारा पार्टिकल मूव करेगा। और ये हमने डिस्टेंस माना x, जो कि x हमें गिवन है ऐसे, ये x is equals to a cos mu t plus e, ये हमें गिवन है। शो that कि its acceleration varies as the distance from the origin. तो हमारा acceleration हमें क्या होता है, हमने जैसे इस चैप्टर में पढ़ा है d square x over d t square, आपने मेरी लास्ट वीडियोज़ में भी देखा होगा कि acceleration मैंने यहाँ पे किस तरह बताया था, फ्रॉम द origin से, origin से लेकर इसने जो करा है, या तो इसका मतलब है कि डिस्टेंस जो origin से गया है या फिर डायरेक्टेड टुवर्ड द origin. तो हमें इसी को निकालना है कि टुवर्ड द origin गया है, acceleration कैसे हमारा वेरी कर रहा है डिस्टेंस के साथ, कि डिस्टेंस origin से गया है या फिर origin की तरफ डायरेक्टेड हो रहा है। हमें सिंपली इसमें acceleration के लिए ही प्रूव करवाना है। तो चलिए, इसमें सबसे पहला स्टेप हमारा है कि हमें एक इक्वेशन दी हुई है, that is x is equals to a cos mu t plus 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 e. हम इसे फर्स्ट इक्वेशन लेट कर लेते हैं। Now we have to first differentiate it. Differentiate करेंगे तो d x over d d t आएगा। Now differentiating equation number one with respect to x we get, अब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे d x over d t. जैसा कि हम सब जानते हैं कि d x over d t को मैंने आपको पहले भी बताया है, वेलोसिटी बोलते हैं हम इसे, is equals to a cos. अब हम इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ए म्यू टी, क्योंकि हम टी का डिफ्रेंशिएट टी की रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, यहाँ पे टी की टी लिख लीजिए, टी की रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो टी के साथ जो फंक्शन है वो हमारा आगे आएगा, म्यू आ गया, कॉस का होता है साइन टी माइनस का, तो माइनस का sine mu t plus e will remain same. Second equation हम इसे लेट कर लेते हैं। नाउ अगेन डिफ्रेंशिएटिंग, अगेन क्यों कर रहे हैं हम, क्योंकि हम सब जानते हैं कि d x over d t का सेकंड डिफ्रेंशिएशन ही हमारा acceleration होता है। नाउ तो again differentiating Equation number second, be careful guys कि यहाँ पर विद रिस्पेक्ट टू टी ही लिखना है आपको, with respect to t we get. अब ये जो सेकंड इक्वेशन है हमारी वेलोसिटी से हम बोल रहे हैं, इसका second differentiation will be called acceleration, d square x over d t square, इसे हम acceleration बोलते हैं, यही हमारा acceleration होता है। तो अब यहाँ पे डिफ्रेंशिएशन ए म्यू तो है ही, और यहाँ पे इसका म्यू बाहर आएगा क्योंकि टी के साथ है, तो म्यू स्क्वायर साइन, साइन का होता है minus will be remain same, and sine की जगह cos mu t plus e. ये हमने इसमें कुछ नहीं करा है, सिंपल डिफ्रेंशिएशन है, and it will be our equation number third. Now A cos mu t plus E हमें कुछ इस तरह नहीं लग रहा जैसा हमारा एक्स का पार्ट है, देखिए फर्स्ट इक्वेशन से, तो हम यहाँ पर म्यू स्क्वायर को छोड़ देते हैं और बाकी सबको उठाकर उसकी जगह एक्स लिख देते हैं, क्योंकि वो एक्स की तो वैल्यू है, अगर हम एक्स की जगह भी लिख दें तो there will be no change. तो फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन से हमने लिखा है, हम इसे प्रॉपर अच्छे से लिख लेते हैं कि d square x over d t square is equals to minus mu square x. ना इससे क्या पता पड़ता है गाइस, हमारा प्रूफ तो हो चुका है, इससे हमें ये पता पड़ता है कि हमारा जो acceleration है is directly proportional to the, या फिर ये कहिए जैसे जैसे हमारा डिस्टेंस चेंज हो रहा है वैसे वैसे हमारा acceleration भी वेरी कर रहा है, यानी चेंज हो रहा है। acceleration का चेंज होना हमारे डिस्टेंस के चेंज होने के साथ साथ हो रहा है कि hence the acceleration vary the distance x from the origin minus negative sign क्या शो करता है, हमारा माइनस नेगेटिव साइन क्या शो करता है, indicate that it is the negative sense of x axis. कि हमारा देखिए यहाँ मैं आपको दिखाती हूँ, जब हमने अभी बताया था कि एक लाइन है, अगर एक्स एक्सिस है, ये हमारा एक्स एक्सिस है, ये हमारा पूरे, ये हमारी एक्स एक्सिस हो गई और ये हमारी यहाँ से हम वाई एक्सिस बना लेते हैं। ये हमारा एक्स अगर इधर से जाता है तो पॉजिटिव होता है, लेकिन अगर हमारा एक्स इस तरफ ट्रांसफर होगा, origin की तरफ जाएगा, तो it will be coming become negative, तो हमारा ये नेगेटिव हो जाएगा। नेगेटिव हमारा ये दिखाता है बस toward the x, toward the origin, the origin. Now guys I am going to giving you the overview for this question. First a question is a particle along a straight line. हमारा कोई पार्टिकल मूव कर रहा है एक straight line पर, जो मैंने आपको शो करी थी, ये हमारी उसकी इक्वेशन है डिस्टेंस की, और यहाँ पर हमारा acceleration वेरी कर रहा है हमारे डिस्टेंस के साथ, ये हमें दिखाना है, जिसे हम acceleration बोलते हैं d square x over d t square. This is our equation of distance. Now हमने इसे फर्स्ट डिफ्रेंशिएट करा, सेकंड डिफ्रेंशिएट करा, उसके बाद हमारा acceleration आ गया, सेकंड डिफ्रेंशिएशन ही हमारा acceleration होता है। अब यहाँ पर हमारा ये प्रूव हो गया कि हमारा acceleration डिस्टेंस के साथ वेरी कर रहा है।
origin से, यानी acceleration varies as the distance, जैसे जैसे हमारा डिस्टेंस origin से चेंज हो रहा है वैसे वैसे acceleration भी नेगेटिव साइन शो करता है कि हमारा negative sense of x axis means toward the origin. Now guys thank you so much guys, bye bye. Just a minute, just a minute. यहाँ पे गाइज आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियोस की सब वो पता पड़ जाए। आप लोग करते नहीं हो, मैंने आपको नोटिस किया बार बार, आप सवाल देखते हो और फिर उसके बाद सब्सक्राइब नहीं करते हो। Please support me guys. Thank you so much guys, bye bye.